जय हिंद साथियों, आज के इस क्लास में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। Bihar Police Constable की नई भर्ती के लिए आज की इस वीडियो में जीव विज्ञान से 50 अति महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, जो आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहेगा। और जितने भी नए अभ्यर्थी चैनल पर पहली बार आए हैं, आपको स्क्रीन पर ये बुक दिख रहा होगा। ये किरण पब्लिकेशन का बिहार पुलिस के लिए प्रीवियस ईयर का बुक है, जिसमें 2010 से लेकर 2022 तक में जितने भी सीएसबीसी द्वारा प्रश्न पूछे गए हैं उन सभी प्रश्नों को इस बुक में दिया गया है। और देखिए, एग्जाम के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना बहुत ही ज़रूरी है, इसलिए आप सभी ये बुक ले सकते हैं। इस बुक का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए, फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, कोबाल्ट धातु किस विटामिन में होती है? बिल्कुल आपको सोच समझकर आंसर बताना है। और देखिए, प्रत्येक स्टूडेंट को नीचे लाइव चैट में अपना अपना आंसर देना है, जिससे आप सभी का प्रॉपर तरीके से रिवीजन भी होगा। तो कोबाल्ट धातु किस विटामिन में पाया जाता है? तो यहाँ पर पहले प्रश्न का आंसर जो भी बच्चे ऑप्शन डी बता रहे हैं उनका बिल्कुल सही जवाब है, विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट धातु पाया जाता है। और विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम पूछा जाता है तो साइनोकोबालामिन, यहाँ पे लिख देते हैं साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व का रासायनिक नाम है, ध्यान रखें। दूसरा प्रश्न है, पित्त का निर्माण होता है। चलिए आंसर बताइए, पित्त का निर्माण कहाँ होता है? तो यहाँ पर दूसरे प्रश्न का सही जवाब है यकृत ग्रंथि में। पित्त का निर्माण यकृत ग्रंथि में होता है। यकृत ग्रंथि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है। रक्त की बात करें तो रक्त का पीएच मान पूछा जाता है सात दशमलव चार है, जो कि क्षारीय प्रकृति का होता है। आगे देखिए, विटामिन सी क्या है, यानी कि विटामिन सी का रासायनिक नाम आपको बताना है। तो बहुत ही सिंपल प्रश्न है। यहाँ पर तीसरे प्रश्न का सही जवाब है विटामिन सी का रासायनिक नाम है एस्कॉर्बिक एसिड। तो बी ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। कैल्सीफेरॉल विटामिन डी का रासायनिक नाम है। टोकोफेरॉल विटामिन ई का रासायनिक नाम है। अब देखिए, विटामिन दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील विटामिन और एक वसा में घुलनशील विटामिन। तो देखिए, विटामिन बी और विटामिन सी ये जल में घुलनशील विटामिन है और बच्चे विटामिन कीड़ा आपको याद रखना है के ई डी ए, यानी कि vitamin K, vitamin E, vitamin D और विटामिन ए ये वसा में घुलनशील होते हैं। आगे देखिए, वायरस रोग है।
बिल्कुल एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है, आंसर बताइए वायरस रोग क्या है, जिसको हिंदी में विषाणु भी बोला जाता है। तो यहाँ पर चौथे प्रश्न का आंसर क्या होगा, वायरस के कारण कौन सा रोग होता है? तो याद रखिएगा इन्फ्लुएंजा। यहाँ पर ए ऑप्शन जो भी बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है। हैजा किसके कारण होता है, बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछा गया था, तो याद रखिएगा ये बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु से होने वाला रोग है हैजा। आगे देखिए ओरिजिन ऑफ स्पीसीज नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको मार्क कर लीजिए। तो ओरिजिन ऑफ स्पीसीज पुस्तक के लेखक कौन थे? तो यहाँ पर सही जवाब है चार्ल्स डार्विन। सी ऑप्शन जो ही बच्चे दिए हैं बिल्कुल सही जवाब है, Charles Darwin origin of species नामक पुस्तक के लेखक है। आगे देखिए बैक्टीरियोफेज क्या है? और देखिए इस प्रैक्टिस सेट में जितने भी प्रश्न आपके सही होंगे सेशन के लास्ट में आप सभी को कमेंट करके अपना अपना स्कोर जरूर बताना है। तो बैक्टीरियोफेज क्या है? यहाँ पर सही जवाब है वायरस जो जीवाणु को भक्षण करता है बैक्टीरियोफेज कहलाता है। आगे देखिए उपापचयी एंजाइम अनुपस्थित होता है। चलिए आंसर कीजिए, उपापचयी एंजाइम यानी कि मेटाबॉलिक एंजाइम ये किसमें अनुपस्थित होता है? तो यहाँ पर सातवें प्रश्न का सही जवाब है ये विषाणुओं में अनुपस्थित होता है मेटाबॉलिक एंजाइम। कवक की बात करें इसको फंगस भी कहा जाता है, और कवक का अध्ययन क्या कहलाता है पूछा जाता है, तो याद रखिएगा माइकोलॉजी। माइकोलॉजी के अंतर्गत अंतर्गत कवक का अध्ययन किया जाता है। और कवक की जो कोशिका भित्ति होती है ये काइटिन की बनी होती है। पूछा जाता है कि कवक की कोशिका भित्ति किसकी बनी होती है, तो काइटिन की बनी होती है। शैवाल की बात करें तो शैवाल का अध्ययन क्या कहलाता है, याद रखिएगा फाइकोलॉजी। सभी को ध्यान रखें। आगे देखिए सबसे बड़ा विषाणु क्या है। एक भी प्रश्नों को स्किप नहीं करना है, सभी प्रश्न आपके एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़ा विषाणु क्या है? तो देखिए पोक्स विषाणु ये सबसे बड़ा विषाणु है। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक को किसने लिखा था? और देखिए आप सभी डेली क्लास को अटेंड कीजिए। क्लास का टाइमिंग है डेली रात 8 बजे से और एक क्लास है रात 8:30 बजे। तो जीवन की उत्पत्ति नामक पुस्तक को किसने लिखा था? तो याद रखिएगा ओपेरिन। यहाँ पर आंसर बी हो जाएगा, ओपेरिन ने लिखा था। कार्बोहाइड्रेट पाचन के अंतिम उत्पाद है।
चलिए दस के लिए आंसर कीजिए, सभी ऑप्शन को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। तो पाँच कार्बोहाइड्रेट जो है इसका मुख्य स्रोत भी पूछा जाता है, तो चावल। चावल जो है कार्बोहाइड्रेट का मुख्य सोर्स है। और कार्बोहाइड्रेट पाचन का अंतिम उत्पाद क्या है? तो यहाँ पर सही जवाब है मोनोसेकेराइड्स। कौन सा पदार्थ शरीर की वृद्धि और नई कोशिकाओं के निर्माण में सबसे अधिक आवश्यक है? तो ये कौन सा पदार्थ है? तो ये है प्रोटीन। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। सबसे अधिक प्रोटीन किसमें मिलता है? तो सोयाबीन में सबसे अधिक प्रोटीन मिलता है। प्रोटीन की कमी से कौन सी बीमारी होती है? तो क्वाशियोरकर। क्वाशियोरकर बीमारी होती है प्रोटीन की कमी से। आगे देखिए, किस रूप में प्रोटीन्स का शरीर में संचरण होता है? चलिए आंसर बताएंगे। शरीर में संचरण होता है प्रोटीन्स का किस रूप में होता है आपको बताना है। तो देखिए प्रोटीन्स का जो संचरण होता है शरीर में ये होता है, याद रखिएगा, एमिनो अम्ल के रूप में। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है, अमीनो अम्ल। शरीर में यूरिया का संश्लेषण करता है। चलिए आंसर बताइए, शरीर में यूरिया का संश्लेषण किसमें होता है? बिल्कुल सोच समझकर आंसर बताना है। तो यहाँ पर इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? याद रखिएगा ऑप्शन बी, यकृत में। तो जो ये बच्चे बी बता रहे हैं बिल्कुल सही जवाब है, यकृत में होता है। आगे देखिए, उत्सर्जन की इकाई क्या है? चलिए चौदह नंबर के लिए आंसर बताइए फटाफट से, उत्सर्जन की इकाई क्या है? तो यहाँ पर सही जवाब है नेफ्रॉन। आगे देखिए, किस प्राणी में रुधिर नहीं होता किंतु श्वसन होता है? ये प्रश्न बिहार पुलिस के एग्जाम में पूछा जा चुका है। किस प्राणी में रुधिर नहीं होता किंतु श्वसन होता है? तो यहाँ पर पंद्रह का आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, हाइड्रा में रुधिर नहीं होता है किंतु ये श्वसन करता है। एक सामान्य मनुष्य एक मिनट में सांस लेता है, कितनी बार सांस लेता है? तो यहाँ पर सही जवाब है चौदह से अट्ठारह बार। आगे देखिए, श्वसन क्रिया किसके द्वारा नियंत्रित होता है?
चलिए आप सभी सत्रह के लिए आंसर बताइए, श्वसन क्रिया किसके द्वारा नियंत्रित होता है? और देखिए अगर आपको सेशन थोड़ा भी पसंद आ रहा है तो आप सभी सेशन को एक बार जरूर लाइक कर दें। तो श्वसन क्रिया जो है ये किसके द्वारा नियंत्रित होता है? तो याद रखिएगा मेडुला ऑब्लंगेटा। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही आंसर है। आगे देखिए, नेत्र में लेंस पर पड़ने वाली किरणों का नियंत्रण कौन करता है? तो नेत्र में लेंस पर पड़ने वाली किरणों का नियंत्रण कौन करता है? तो याद रखिएगा ये आयरिस करता है। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है, आयरिस। आगे देखिए, मस्तिष्क के किस भाग में शरीर के ताप को नियंत्रण करने का केंद्र होता है? तो किस भाग में होता है? यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी हाइपोथैलेमस। सबसे लंबी कोशिका कौन सी है? कोसा लिखा है यानी कि कोशिका बताना है। सबसे लंबी कोसा कौन सी है? तो याद रखिएगा तंत्रिका तंत्र की जो कोसा होती है सबसे लंबी, तो यहाँ पर सही जवाब है ए ऑप्शन। आगे देखिए, एक मनुष्य स्मृति खो बैठा है तो इस मनुष्य के मस्तिष्क का कौन सा भाग प्रभावित हुआ है? तो देखिए जब एक मनुष्य अपनी स्मृति को खो बैठता है तो उस मनुष्य के मस्तिष्क का प्रमस्तिष्क जो भाग होता है ये प्रभावित होता है। आगे देखिए, लैंगरहैंस के उपद्वीप पाए जाते हैं। लैंगरहैंस के उपद्वीप यानी कि आइलेट्स ऑफ लैंगरहैंस पूछा जा रहा है किसमें पाया जाता है? तो हमने आपको पहले भी बताया था, इसका सही जवाब है ये अग्नाशय में पाया जाता है। आगे देखिए, वृद्धि हार्मोन स्रावित होता है। चलिए आंसर कीजिए फटाफट से, वृद्धि हार्मोन किससे स्रावित होता है? तो याद रखिएगा सही जवाब है ऑप्शन डी पिट्यूटरी ग्रंथि से। सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? हमने आपको शुरुआत में ही बताया था सबसे बड़ी ग्रंथि, तो बिल्कुल सही आंसर बता रहे हैं यकृत ग्रंथि सबसे बड़ी ग्रंथि है। निम्नलिखित में कौन सी ग्रंथि अंतः तथा बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, मार्क कर लीजिए। तो कौन सी ग्रंथि है जो अंतः और बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की है? तो याद रखिएगा इसका सही जवाब है ऑप्शन बी पेनक्रिया, जिसको अग्नाशय भी कहा जाता है। ये अंतःस्रावी और बाह्य स्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथि है। गर्भ निरोधक गोलियों में अधिकतर होता है।
तो इस गोलियों में होता है ओस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन। यहाँ पर डी ऑप्शन सही जवाब है। आगे देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु द्विलिंगी होता है? द्विलिंगी होता है। चलिए आंसर कीजिए, निम्नलिखित में से कौन सा जंतु है जो द्विलिंगी होता है? तो याद रखिएगा ये है जोंक। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही आंसर है। न उड़ने वाला पक्षी कौन सा है? तो ईमू एक प्रकार का पक्षी है जो नहीं उड़ता है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर के जनक यानी द्विनाम पद्धति के जनक कौन है? तो इसका सही जवाब क्या होगा? कैरोलस लिनियस। यहाँ पे पूरा नाम नहीं दिया हुआ है। स्तनधारियों का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण क्या है? तो स्तनधारियों का सबसे महत्वपूर्ण लक्षण है कि इसमें चार कोष्ठीय हृदय पाए जाते हैं। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। उड़न मछली कौन सी है? चलिए इकतीस के लिए आंसर बताइए, उड़न मछली कौन सी है? तो देखिए उड़न मछली है एक्सोसिस्टस। यहाँ पे दिया है एक्सोसिस्टस, ये एक प्रकार की उड़ने वाली मछली है। जीव विज्ञान के जनक कौन है? चलिए बत्तीस के लिए आंसर कीजिए, जीव विज्ञान के जनक कौन है? तो यहाँ पर बत्तीस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अरस्तु जो है जीव विज्ञान के जनक है। वर्गीकरण की आधार इकाई क्या है? तो यहाँ पर तैंतीस का आंसर क्या हो जाएगा? वर्गीकरण की आधार इकाई क्या है? तो स्पीसीज। यहाँ पर बी ऑप्शन आपका सही जवाब है। शरीर में फास्फोरस पाया जाता है, किसमें पाया जाता है फास्फोरस? तो यहाँ पर सही जवाब है अस्थियों तथा दांतों दोनों में पाया जाता है फास्फोरस। मानव के लाल रुधिर कण यानी आरबीसी का जीवन काल कितने दिनों का होता है? आप लोग कमेंट करके बताइए आरबीसी का कब्रिस्तान क्या कहलाता है, इसका आंसर कमेंट करके बताना है। तो आरबीसी का जीवन काल होता है 120 दिनों का। यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? A option. शरीर में सबसे बलशाली पेशी पाई जाती है। देखिए सबसे लंबी पेशी पूछे तो आप सभी जानते हैं फीमर है जो जांघ में पाई जाती है। सबसे छोटी स्टेपिज है जो कान की होती है, कान में टोटल छः हड्डियां होती है। और सबसे बलशाली पूछे तो मैंडिबल है जो कि जबड़े में पाई जाती है। तो यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? सी ऑप्शन, जबड़े में। बाह्य कर्ण का कठोर लचीला भाग बना होता है। देखिए बिल्कुल एग्जाम में पूछा जाने वाला प्रश्न है, आंसर कीजिए।
तो बाह्य कर्ण का कठोर लचीला भाग जो बना होता है, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी, ये उपास्थि का बना होता है, याद कर लीजिए। मानव के रक्त की सामान्य पीएच वैल्यू क्या है? तो बहुत ही सिंपल है, 7.4 होता है। रुधिर दाब ब्लड प्रेशर का नियंत्रण कौन करता है? तो यहाँ पर उनचालीस का आंसर क्या हो जाएगा? एड्रिनल करता है। यहाँ पर सही जवाब है ए ऑप्शन। और एक स्वस्थ सामान्य मनुष्य के शरीर का ब्लड प्रेशर कितना होता है? तो याद रखिएगा 120/80 पूछा जाता है। आगे देखिए, रुधिर का थक्का जमने के लिए आवश्यक क्या है? अगर विटामिन में पूछे कि रुधिर का थक्का जमने के लिए कौन सा विटामिन आवश्यक है, तो याद रखना है विटामिन के, जिसका रासायनिक नाम है फिलोक्विनोन। लेकिन यहाँ पे देखिए सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम दिया हुआ है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा? कैल्शियम। रुधिर का थक्का जमने के लिए आवश्यक क्या है? तो याद रखिएगा कैल्शियम है। आगे देखिए, रुधिर में एंटी स्कंदन पदार्थ मिलाया जाता है। रुधिर में एंटी स्कंदन पदार्थ के रूप में क्या मिलाया जाता है? Sodium chloride, sodium oxalate, potassium chloride या थ्रोम्बोप्लास्टिन। तो रुधिर में एंटी स्कंदन पदार्थ के रूप में सोडियम ऑक्सलेट को मिलाया जाता है। यहाँ पर बी ऑप्शन सही आंसर है। शरीर में सबसे अधिक पाया जाने वाला ऊतक कौन सा है? तो शरीर में सबसे अधिक पाया जाने वाला ऊतक संयोजी ऊतक है। यहाँ पर आंसर क्या होगा? A option. आगे देखिए, ट्रिपेनोसोमियासिस रोग की वाहक क्या है? तो ट्रिपेनोसोमियासिस रोग की वाहक है सीसी मक्खी। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है, सीसी मक्खी। काला आजार के लिए उत्तरदायी प्रोटोजोअन क्या है? तो काला जो काला जार जो बीमारी होती है ये लिस्मानिया के कारण। यहाँ पर डी ऑप्शन आपका सही जवाब है। मलेरिया के लिए महत्वपूर्ण दवा है कुनैन, तो इसका निष्कासन कहाँ से होता है? तो बिल्कुल सही आंसर दिए हैं सिनकोना की छाल से। मक्खी के लार्वा को क्या कहते हैं? प्रैक्टिस सेट में हमने आपको बताया था मक्खी के लार्वा को क्या कहा जाता है।
तो याद रखिएगा मैगट कहा जाता है मक्खी के लार्वा को। उद्योग जो मधुमक्खी से संबंधित है यानी मधुमक्खी पालन क्या कहलाता है, यहाँ पर आपको ये बताना है। तो देखिए पीसी कल्चर क्या है, तो इसमें मत्स्य पालन होता है। एपी कल्चर मधुमक्खी पालन, सेरीकल्चर याद रखिएगा रेशम कीट पालन, हॉर्टिकल्चर आप लोग कमेंट करके बताइए ये किससे संबंधित है। तो यहाँ पर सैंतालीस का आंसर क्या होगा, बी ऑप्शन एपी कल्चर। मधुमक्खियों में संचारण का साधन क्या होता है? बिल्कुल एक नंबर का प्रश्न है। मधुमक्खियों में कम्युनिकेशन का साधन क्या होता है? तो याद रखिएगा नाच होता है। यहाँ पर सी ऑप्शन आपका सही जवाब है। नाच के माध्यम से मधुमक्खियां जो है एक दूसरे से कम्युनिकेट करती है। तो यहाँ पर सही जवाब क्या है, सी ऑप्शन। अब देखिए कुछ बच्चे गंध बताएंगे, गंध नहीं होगा, यहाँ पे डांस होगा। आगे देखिए टीसी टीसी मक्खी निम्नलिखित में से कौन सा रोग फैलाती है? तो चलिए बता देते हैं, ये जो मक्खी है स्प्लिंग सिकनेस रोग फैलाती है। आगे देखिए यहाँ पे स्लीपिंग होगा, स्लीपिंग सिकनेस। काला जार रोग निम्नलिखित में से किसके काटने से फैलता है? चलिए आंसर बताइए। तो काला जार रोग जो है ये सैंड फ्लाई के मक्खी के काटने से फैलता है। यहाँ पर ए ऑप्शन आपका सही जवाब है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। सेशन पसंद आया हो तो लाइक करके सेशन को अधिक से अधिक दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें।